नमस्कार दोस्तों, my name is Bhupendra Sharma, motivation speaker, business coach. Most important topic पर चर्चा करने जा रहा हूं। आज मैं ये बताने जा रहा हूं क्या business करने के लिए MBA की आवश्यकता होती है, और अगर हमें MBA करना है तो हम कौन से college से करें, या फिर हमें MBA करने से बेनिफिट्स क्या होते हैं। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तुरंत कर लो, क्योंकि आपको पता है मेरे यूट्यूब चैनल पे सिर्फ अर्निंग और business से रिलेटेड ही वीडियोस अपलोड होते हैं, चाहे वो MBA हो, बीबीए हो, किसी भी साइड से हो, ये, ये फर्क नहीं पड़ता, बट business रिलेटेड और अर्निंग से रिलेटेड ही वीडियोस अपलोड होते हैं। तो शुरू करता हूँ। सबसे पहला पॉइंट आता है, क्या हमें business करने के लिए MBA की आवश्यकता पड़ती है? तो ये एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, आपके सामने जीता जागता प्रेजेंट टाइम में एक एग्जाम्पल है जो आज की डेट में एक बहुत पॉपुलर है, हल्दीराम का, जो 5000 करोड़ लगभग का समथिंग का लगभग का है प्रेजेंट टाइम में टर्नओवर हल्दीराम का। उनके जो ऑनर थे उन्होंने कभी भी MBA डिग्री नहीं की थी। उनके जो ऑनर थे वो सिक्स्थ क्लास तक पढ़े थे। सिक्स्थ क्लास में उनकी शादी हो गई थी। शादी होने के बाद उन्होंने क्या किया था, काफ़ी स्ट्रगल करने के बाद, काफ़ी मेहनत करने के बाद घर से उनको जो है निकल गए। घर से निकलने के बाद बाहर रहे, फिर हंड्रेड रुपीज़ से हल्दीराम का business स्टार्ट किया और आज की डेट में टॉप ब्रांड बना हुआ है जो है इंडिया में। तो MBA करने के आप तो समझ गए होंगे। या फिर अगर टाटा एंड सन्स की बात कर लेते हैं तो या इनके भी ऑनर जो थे ये टेंथ क्लास पास थे और सबको पता है, जो भी business करना चाहता है कि सबको पता है ये पेट्रोल पंप पे जॉब करते थे। पेट्रोल पंप पे जॉब करते करते आज की डेट में टाटा एंड सन्स बहुत बड़ा एम्पायर खड़ा हो गया। तो क्या MBA करने की आवश्यकता होती है? कुछ एग्जांपल आपको ये दे रहा हूं इसलिए ताकि आप कोई प्रॉब्लम ना हो। या फिर मैं पार्ले जी का ले लेता हूं एग्जांपल, पार्ले जी बिस्किट का। इनके ऑनर की एक भुजिया की दुकान थी, स्टार्टिंग में कैंडी बनाने का, टॉफी बनाने का सिस्टम था इनके पास, बट ये धीरे धीरे पार्ले की आज की डेट में टॉप ब्रांड बना हुआ। क्या इनके पास business करने के लिए MBA डिग्री की आवश्यकता थी? बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल हैं जिनको MBA जिन, जिन लोगों ने नहीं किया, बट आज की डेट में लाखों करोड़ रुपए का business उन्होंने अरबों रुपए का खड़ा कर दिया है। तो business करने के लिए business देखिए MBA क्या होता है, MBA एक थ्योरेटिकल इंफॉर्मेशन होती है और जब तक आप उसे अपने लाइफ में प्रैक्टिकली अप्लाई नहीं करते तब तक MBA करने का कोई प्रॉफिट आपको नहीं होता है। जब आप कोई भी business स्टार्ट करते हो, चाहे वो छोटा सा business हो या बड़ा सा business हो, तब वहां पर क्या आता है, तब जब कोई business आप स्टार्ट करते हो तो वहां पर क्या चीजें आती हैं, आपको स्टार्टिंग में आती हैं, सिस्टम्स आता है, तरीका आता है कि कैसे आपको business स्टार्ट करना है, वो सबको बेसिक तरीके पता होता है। बट MBA की आवश्यकता आपको तब पड़ती है जब आपका business करोड़ों में स्पैन कर जाता है, तब आपको बहुत सारे अकाउंट्स मैनेज करने पड़ते हैं, बहुत सारे अकाउंट्स में एम्प्लॉय रखने पड़ते हैं, एम्प्लॉय मैनेज करना पड़ता है, आपको जो है टर्नओवर मैनेज करना पड़ता है, कहाँ से कितना इनकमिंग आ रहा है, कहाँ से जा रहा है, कितना इंपोर्ट है, कितना आउटपुट है, कहाँ पर मार्केटिंग एडवर्टाइजमेंट, बहुत सारी जगहों पर अलग-अलग तरीके से खर्चा करना पड़ता है। जब आप करोड़ों रुपए में पहुंचते हैं तब जा करके आप हो सकता है MBA की आवश्यकता पड़े, बट जब तक आप धीरे-धीरे एक स्टेप बाय स्टेप MBA आप उस डिग्री तक पहुंचते हैं करोड़ों रुपए तक, तब तक आपको सारी इन्फॉर्मेशन ऑलरेडी हो चुकी होती है। किसी भी तरीके की कोई भी MBA डिग्री की तब तक आवश्यकता आपको नहीं पड़ती। बट अगर भी अकाउंटिंग वगैरह की जो भी प्रॉब्लम्स होती है वो सीए आपके मैनेज कर लेते हैं जब आप करोड़ों में पहुंच जाते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से अब मैं आपको बताता हूँ business करने के लिए किसी भी MBA डिग्री की आवश्यकता नहीं होती है, बस आप अपना business स्टार्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट नंबर पे आता है business हमें कौन से college से करना चाहिए, कौन से जो है college से business करने के हमें बेनिफिट्स होगा। देखिए India के टॉप ट्वेंटी या टॉप टेन कॉलेजेस ऐसे हैं जहाँ से अगर आप MBA करते हैं तो वहाँ पर क्या होता है, वहाँ पर आपको प्रैक्टिकली नॉलेज दिया जाता है। सेमिनार्स में जाकर के आपको लेक्चर देने का टाइम दिया जाता है। सेमिनार्स में जाते हैं, लेक्चर, लेक्चर देने का टाइम मिलता है, जिससे आपकी क्या होती है, लर्निंग कम्युनिकेशन स्किल मजबूत होती है। लोगों को जो मोटिवेट करने से क्या होता है, जब लोग एक समूह में किसी भी जाकर भाषण देते हैं तो आपको क्या होता है, एक टीम वर्क बिल्ड हो जाता है। टीम वर्क बिल्ड हो जाता है। साथ में और जब एक दूसरे से बात करते हो business पर्पज से, तो उसमें क्या होता है, आपका कम्युनिकेशन स्किल मजबूत होती है, बॉडी लैंग्वेज आपकी परफेक्ट हो जाती है कि कैसे आपको अपना बॉडी लैंग्वेज करना है, वर्क करना है। और हाँ, बॉडी लैंग्वेज भी आपकी परफेक्ट हो जाती है। साथ में एक चीज़ और भी हो जाती है कि आप अगर MBA डिग्री की हो तो आपको कहीं भी जॉब पाने में आसानी हो जाती है। अगर आप टॉप टेन या टॉप ट्वेंटी कॉलेजेस से अगर आपने MBA किया हुआ है, बट अगर उससे नीचे की MBA आप करते हैं तो इसका एक रेशियो होता है MBA का तीन परसेंट। इंडिया में सत्तानवे परसेंट अनएम्प्लॉयड हैं प्रेजेंट टाइम में MBA के, तीन परसेंट लोग ऐसे हैं जो जॉब कर रहे हैं। तो आपको पता है तीन परसेंट लोग ही जॉब करते हैं। इसका मैटर क्या होता है, जो टॉप टेन कॉलेजेस में होते हैं और जो टॉप रैंक पर निकलते हैं उन लोगों को लोग जो है अपने पास रखते हैं। हर कोई एक हाई लेवल या बड़ी कंपनी चाहती है कि हमारा काम कोई आए और वो संभाल ले। तो उनको ये पता होता है क्योंकि MBA वालों के पास ऑलरेडी थ्योरेटिकल इन्फॉर्मेशन होती है, वो प्रैक्टिकल इन्फॉर्मेशन भी कुछ ना कुछ बड़े-बड़े कॉलेजों से कलेक्ट कर लेते हैं और जब वहाँ पे जाते हैं तो मेहनत ईमानदारी के साथ वर्क करते हैं, जिसकी वजह से उनको क्या होता है, उनको जॉब मिल जाती है और अच्छे तरीके से वर्क करते हैं। कंपनी उसको सबसे पहले जॉब देना पसंद करती है जो business में फेल हो चुका होता है। क्यों? क्योंकि उसको ये पता होता है कि हमें ये गलती अगर मैं करूंगा तो business में और भी अनसक्सेस हो सकता हूँ, फेल हो सकता हूँ। ये business भी उसी, उसी तरीके से है, इसमें भी अगर ये गलती करूंगा तो business फेल हो जाएगा। तो टॉप कंपनी जो होती है वो उसी को जॉब प्रिपेयर करती है, उसी को जॉब देती है जो एक तो टॉप कॉलेजेस से पढ़ा हो या फिर कोई business करके लॉस में गया हो या business कोई पार्ट टाइम business कर रहा हो, उसको ही कंपनी प्रिपेयर करती है जॉब के लिए। और जॉब को मैं आपको बता दूं, इसका अनुमानित आय, अनुमानित जो सैलरी होती है लगभग तीन लाख से पर आ, ईयर स्टार्ट होती है। आप समझ सकते हैं इसका पैकेजिंग जो होता है तीन लाख पर ईयर से स्टार्ट होता है। और हाँ, एक चीज़ और मैं बता देता हूँ, MBA से एक चीज़, MBA जैसे कि मान लीजिए आप बहुत ही लोअर क्लास से MBA करते हैं और वहाँ से आप लगभग पाँच लाख रुपए इन्वेस्ट कर देते हैं। पाँच लाख लाख इन्वेस्ट करने के बाद मोटी मोटी सिस्टम मैं आपको बता रहा हूँ, और आप क्या करते हैं वहाँ पर दो साल अपना टाइम देते हैं। पाँच लाख इन्वेस्ट करने के बाद दो साल अपना टाइम दे करके फिर वहाँ से आते हैं। फिर आप क्या करते हैं, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार या बीस हज़ार रुपये की आपकी नौकरी मिलती है। इससे एक बेनिफिट्स और होता है, आप जब MBA करके किसी कंपनी में जाते हैं तो वहाँ पर डायरेक्ट मैनेजर की पोस्ट पे पहुँच जाते हैं, ठीक है, या असिस्टेंट मैनेजर या मैनेजर की पोस्ट पे डायरेक्ट पहुँचते हैं, ठीक है। अब ये तो बेनिफिट्स हो गया, बट जब आप MBA दो साल किया, पाँच लाख रुपए इन्वेस्ट किए, इससे पहले अगर आप कोई छोटा सा business, पाँच लाख रुपए आपके पास हैं, आप छोटे-छोटे दो business डाल दो, पाँच लाख रुपए के दो business छोटे-छोटे डाल दो, दो साल अगर आप लगातार जितनी मेहनत आप MBA में करोगे, जितना टाइम आप MBA में, MBA में देते हो, उतना टाइम अगर आप अपने business में दोगे, आपका business हंड्रेड परसेंट मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं कि business आपका उड़ने लगेगा।
business क्या होता है? business आपका टाइम मांगता है, आपका माइंड मांगता है, आपका दिमाग मांगता है, आपकी क्वालिटी मांगता है, आपका प्रोफेशन मांगता है। business जो होता है, सूट सर्च करो कौन सा जो है आपके ऊपर सूट करता है business. तो आप क्या करते हैं, हमारे अनुसार MBA करने से अच्छा है कि आप खुद का कोई वर्क कर लो जिससे आप आगे बढ़ सको। और अगर आप जॉब करने का आपका शौक ही है, जॉब करना चाहते हैं MBA करने के बाद, तो एक चीज़ मैं आपको ये बता देता हूँ, कई सारे मैनेजर के बाद लगभग 3 से 4 स्टेप होते हैं आप तक जो है, जब 3 से 4 स्टेप पहुंचने के बाद शायद आप सीओई बन पाएँ, तब तक आप बुढ़े हो चुके होते हैं, तब तक आपके पास जो स्ट्रगल करते करते बुढ़े हो चुके होते हैं और आपके पास कुछ नहीं बचता है, आप एंजॉय करने के लिए लाइफ ही नहीं बचती है। तो अगर आप एंजॉयमेंट करना चाहते हैं तो आप 5 लाख वहाँ इन्वेस्ट करने के बजाय एक छोटा सा business स्टार्ट कर लो 5 लाख रुपए में और आप आगे बढ़ सकते हो। टाटा ने कभी 8,000 10,000 से स्टार्ट किया था, आ, जो है आपके जो आ, क्या बोलते हैं हल्दीराम ने कभी जो 100 रुपये से स्टार्ट किया था, आ, बहुत पुरानी बात है, बट 100 रुपये से आज की डेट में अगर 10,000 रुपये कहीं जाए तब भी यहाँ ठीक है, तो 10,000 रुपये से मान लीजिए स्टार्ट किया था। या फिर और भी लोग हैं, पार्ले जी बिस्किट है जिसके काफ़ी कुछ रुपए से स्टार्ट किया था, या फिर और दूसरे नंबर पर अगर बात किया जाए तो किसी ने 250 रुपये से स्टार्ट किया, किसी ने 300 रुपये से स्टार्ट किया। तो इस तरीके से काफ़ी सारे लोगों ने अलग अलग तरीके से अपना business स्टार्ट किया, बट लोग जो जिन्होंने अपने टाइम को मल्टीप्लाई करके वर्क किया वो लोग आज टॉप रैंक पे हैं। तो आप समझ सकते हैं MBA करना उचित है या फिर business करना उचित है या फिर जॉब करना उचित है। जॉब कोई भी हो, किसी भी तरीके जॉब नौकरी नौकरी ही रहती है, गुलामी गुलामी रहती है, कैसी भी हो, किसी भी क्वालिटी पर किसी भी टॉप लेवल पर आप पहुंच जाते हो, जितने ही टॉप लेवल पर पहुंचते चले जाओगे उतनी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी, उतना आपका भेजा फ्राई होता चला जाता है। जब तक आप लोअर क्लास पर रहते हो, जब मैं मैं क्या करता था, मेरे मेरे पास भी डिप्लोमा मैं होल्डर हूँ, मैंने क्या किया, जब तक मैं एम्प्लॉय रहा एज ए ट्रेनर, ट्रेनिंग के लिए जब वहाँ पे गया, 6 मंथ की ट्रेनिंग के लिए गया, तो मुझे बहुत मज़ा आ रहा था वर्क करने में। फिर जैसे जैसे मैं फिर ट्रेनिंग करने के बाद मुझे ज्वाइनिंग मिली, ज्वाइनिंग के मिलने के बाद मुझे as a team leader create किया गया। टीम लीडर में जब मैं टीम लीडर बना, टीम लीडर के बाद और भी मेरे ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी आई। फिर टीम लीडर के बाद जब फिर से मेरा दोबारा प्रमोशन हुआ, तब उसके बाद मुझे क्या हुआ, मुझे रियलाइज हुआ कि यार अब यहाँ पर आप कोई भी इसके बाद जो भी आएगा वो क्या होगा। क्योंकि मैं जब टीम लीडर बना था वहाँ पर सिर्फ 14 से 15 गाड़ियाँ बनी थी, मेरे टीम लीडर बनने के बाद 17 से 18 गाड़ियाँ बनने लगी। एक दिन एक गाड़ी कम होने की वजह से, काफ़ी डांट पड़ने की वजह से, जब एक मैनेजर पे डांट पड़ती सुपरवाइजर को डांटता है, सुपरवाइजर पे डांट पड़ती टीम लीडर को डांटता है, और जब टीम लीडर पे पड़ती है एम्प्लॉय पे अपना गुस्सा निकालता है। सिस्टम है, एक लॉजिक है, सिस्टम ऊपर से बनते चलाता है। तो यही सिस्टम हमारे साथ भी होता है। मैंने सोचा कि यार क्यों ना ये जॉब छोड़ देनी चाहिए। ये जॉब छोड़ने के बाद मैं तुरंत जॉब से रिजाइन मारा, और रिजाइन रिजाइन मारने के बाद मैंने काफ़ी सारे business स्टार्ट किए, बट लगातार लॉस लॉस का करना सामना करना पड़ा। पहला business हो या पहला प्रोडक्ट हो, आपको सिर्फ उसमें सीखना पड़ता है, सीखता है आप। अगर कोई भी business सो, सोचो कि आप एक साल में ग्रो कर जाएगा, नहीं करेगा, उसमें आपको सीखना पड़ता है, धीरे धीरे आप सीखते चले जाते हो। तो मैंने भी यही सिस्टम अप्लाई, जितना भी मैं अर्निंग करता था इस इधर उधर से जॉब वगैरह जो भी की मेरी अर्निंग की, मैंने business किया, लगाया, फिर लॉस गया, फिर किया, तीन चार business करने के बाद मुझे, लेकिन मैंने कोई भी business लाखों करोड़ों में नहीं किया।
मैंने सिर्फ business अपना स्टार्ट किया हज़ारों में, कभी चालीस हज़ार, कभी सत्तर हज़ार, कभी तीस हज़ार, कभी बीस हज़ार, इस तरीके से business स्टार्ट किया, जिससे मैं क्या हो गया, नॉलेज मिली। और नॉलेज के साथ साथ आज की डेट में अगर मैं चाहे तो शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करूं अपना पैसा या क्रिप्टो करेंसी खरीदूं, है तो दोनों एक हिसाब से बहुत ही खतरनाक है, बहुत ज़्यादा रिस्क है। या फिर मैं खुद का कोई business स्टार्ट करूं, अभी थोड़े दिन बाद मैं खुद का दूसरा business स्टार्ट करने वाला हूं। अभी मैं पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप भी लॉन्च कर रहा हूं, इसमें अगर आप जानकारी लेना चाहते हैं तो कमेंट्स में मैं कमेंट्स करिएगा, मैं उसका नंबर आपको दे दूंगा, जिसमें मैं फोर्टी परसेंट अपने पार्टनर्स को दूंगा। बहुत सारे पार्टनर्स हमारे होंगे, वहाँ पर भी मैं लॉन्च करने वाला हूँ। बहुत सारे business ऑलरेडी लॉन्च कर चुका हूँ, करने वाला हूँ। तो इस तरीके से आप धीरे धीरे आप आगे बढ़ते चले जाओगे, आप जानकारी होती चली जाएगी और आप प्रिपेयर होते चले जाते हो। तो आशा करता हूँ आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। कैसा लगा वीडियो कमेंट्स में बताइएगा। मिलता हूँ फिर किसी धमाकेदार वीडियो में, तब तक के लिए।